डायबिटीज़ को लेके हम लोग चार वीडियो ऑलरेडी कर चुके हैं, जिसमें हमने type one diabetes, type two diabetes और जेस्टेशनल डायबिटीज़, तीनों डायबिटीज़ के बारे में समझने की कोशिश की और इसके अलावा इंसुलिन रिसेप्टर्स को भी समझने की कोशिश की। ये जो पांचवा वीडियो है, इसकी ज़रूरत इसलिए पड़ रही है, दो चीज़ें हुई हैं अभी हाल ही में। एक तो ये हुआ है कि अमेरिकन कॉलेज ऑफ फिजिशियंस ने एक नई रिकमेंडेशंस जारी की हैं, गाइडलाइन जारी की हैं ब्लड शुगर लेवल को लेके, और दूसरा कुछ खबर आ रही है टाइप वन डायबिटीज़ को लेके कि ये बहुत बढ़ रहा है। तो इन दोनों चीज़ों को हम थोड़ा समझना चाहते हैं, आपको इन्फॉर्म भी करना चाहते हैं। तो पहले लेते हैं अमेरिकन कॉलेज ऑफ फिजिशियन ने जो कहा है। देखिए, डायबिटीज़ को नापने के लिए हम ब्लड ग्लूकोज लेवल नापते हैं और ब्लड ग्लूकोज लेवल नापने के दो तरीके हैं। एक तरीका ये है कि हम फ्री ग्लूकोज जो होता है वो नाप लेते हैं, और ये जो फ्री ग्लूकोज़ है ये आप फास्टिंग का नाप सकते हैं, खाना खाने के बाद का नाप सकते हैं और रेंडमली नाप सकते हैं, और इसको मिलीग्राम पर हंड्रेड एम एल में जैसे सौ, एक सौ चालीस ऐसे एक्सप्रेस करते हैं। और जो दूसरा तरीका है वो ये है कि जो आपका ग्लूकोज़ हीमोग्लोबिन से बाइंड हो गया है, यानी कि जो ग्लाइकोसिलेटेड हीमोग्लोबिन है उसको चेक करते हैं, और ये परसेंटेज में एक्सप्रेस किया जाता है। तो जो फ्री ग्लूकोज़ की जो रीडिंग है वो एक तात्कालिक रीडिंग होती है, आपका उस पॉइंट पे, उस गिवन पॉइंट ऑफ टाइम पे कितना ब्लड ग्लूकोज लेवल है। और ये जो बाउंड ग्लूकोज लेवल है ये ये बताता है कि पिछले दो तीन महीनों में आपका मीन ग्लूकोज लेवल क्या रहा होगा। तो एक ये हिस्टोरिकल पिक्चर देता है। तो अभी तक क्या था कि ये जो H B A one C कहते हैं इसको शॉर्ट में, तो H B A one C की एक लिमिट होती थी कि डायबिटिक लोगों को ये साढ़े छः से सात के बीच में मेंटेन करना चाहिए। और इस रेंज को चेंज किया है अमेरिकन कॉलेज ऑफ फिजिशियंस ने। उन्होंने कहा है कि साढ़े छः से सात की जो लिमिट है ये बहुत टाइट है, इसकी बजाय लिमिट होने चाहिए सात से आठ। इसको थोड़ा हम समझने की कोशिश करें। इस लिमिट को अगर हम फ्री ग्लूकोज में कन्वर्ट करके देखें तो साढ़े छः से सात का मतलब होता है करीब सवा सौ से लेके डेढ़ सौ मिलीग्राम पर हंड्रेड एम एल ब्लड ग्लूकोज, और अगर सात से आठ देखें तो आएगा डेढ़ सौ से एक सौ अस्सी ब्लड ग्लूकोज लेवल। और ये मीन लेवल है, तो अगर इसका मतलब ये है कि आप 180 तक mean blood glucose level maintain कर सकते हैं। आ, तो जो, जो अमेरिकन कॉलेज ऑफ फिजिशियन है उसका कहना ये है कि अगर आपका फास्टिंग 140, 150 तक भी जाता है और खाना खाने के बाद वाली शुगर लेवल अगर 200 तक भी जाती है तो आपको दवाई लेने की ज़रूरत नहीं है।
क्योंकि उन्होंने पाया यह है कि अगर इस लेवल में आप दवाई लेते हैं तो नुकसान ज़्यादा है। एक तो हर दवाई का साइड इफ़ेक्ट है और दूसरी बड़ी प्रॉब्लम ये है कि ये जो हाइपोग्लाइसेमिया है इसके चांसेस बहुत बढ़ जाते हैं और हाइपोग्लाइसेमिया से तमाम प्रॉब्लम हो सकती हैं, जानलेवा भी हो सकता है, कंजेस्टिव हार्ट फेलियर भी होता है। अब ये बड़ा कन्फ्यूज़न का बात हो गई है। आ, तो अलग अलग रिएक्शंस आ रहे हैं इसके लिए। ख़ास तौर से जो इंडियन डॉक्टर्स हैं उनका कहना है कि ये बात इंडिया के लिए ठीक नहीं है। उनका कहना है कि इंडियन लोगों का हार्ट वैसे ही कमज़ोर है, किडनी वैसे ही कमज़ोर है और अगर थोड़ा सा ज़्यादा ब्लड ग्लूकोज लेवल मेंटेन करती है इंडियन पॉपुलेशन तो फिर इनको हार्ट अटैक का, किडनी फेलियर का चांस ज़्यादा है। ये बात बिल्कुल सही है, इंडियन लोगों का हार्ट कमज़ोर है और अब हम देखते रहते हैं कि 30-35 साल की उम्र में हार्ट अटैक आना कोई एबनॉर्मल बात नहीं है। कई बार सुनने में आता है शाम को पार्टी की, रात को थोड़ी गैस महसूस हुई और पहले अटैक में ही अस्पताल तक पहुंचना भी मुश्किल हो गया। तो कन्फ्यूज़न ये है कि क्या किया जाए। अमेरिकन कॉलेज ऑफ फिजिशियन एक तरफ कहता है कि इस लेवल पे दवाई देना ठीक नहीं है और जो इंडियन डॉक्टर्स हैं, कुछ अभी कोई एसोसिएशन ने कोई कलेक्टिव स्टेटमेंट नहीं दिया, लेकिन कुछ कुछ डॉक्टर्स का ये मानना है। हमें ये लगता है कि ये दोनों सही हैं। जो अमेरिकन कॉलेज ऑफ फिजिशियन कह रहा है वो ये कह रहा है कि इलाज ठीक नहीं है, इतने टाइट कंट्रोल में इलाज से ज़्यादा नुकसान है, तो वो ये कह रहा है कि इलाज गड़बड़ है। और जो कुछ इंडियन डॉक्टर्स हैं वो ये कह रहे हैं कि बीमारी ख़राब है। तो हकीकत ये है कि ये दोनों सही हैं, इलाज भी ख़राब है, बीमारी भी ख़राब है। तो इसमें समझदारी की बात यह है कि हम इसको ख़त्म करें, इलाज को भी ख़त्म करें, बीमारी को भी ख़त्म करें। और जैसे कि मैं पहले के वीडियोस में कह चुका हूँ, डायबिटीज़ से रिलेटेड आपने नहीं देखे तो देख लें, यूट्यूब पे सब मौजूद हैं कि डायबिटीज़ एक ऐसी बीमारी है जो लाइफस्टाइल चेंजेस करने से बिल्कुल आसानी से हमेशा के लिए ठीक हो सकती है। इसको मेंटेन करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। और सेहतवन में तो ये समझ लीजिए कि बहुत अच्छा ट्रैक रिकॉर्ड है। यहाँ जो आते हैं उनका डायबिटीज़ तो बिल्कुल ऐसे गायब हो जाता है कि जैसे था ही नहीं। तो एक तो ये पहला टेक ये है इस वीडियो का, और दूसरा ये है कि अभी कुछ खबर ऐसी आ रही है कि दिल्ली में टाइप वन डायबिटीज़ जो कि बच्चों को होता है और जो कि लाइलाज है और जिसको ज़िंदगी भर इंसुलिन के इंजेक्शन लेना पड़ता है, बार-बार दिन में तीन चार बार टेस्ट करना पड़ता है, वो बहुत ज़्यादा बढ़ रहा है। ये डेटा दिल्ली का ज़रूर आया है, लेकिन मुझे लगता है कि बाकी शहरों में भी कोई ख़ास फ़र्क नहीं होगा। दिल्ली का डेटा उपलब्ध हो गया है, बाकी जगहों का उपलब्ध नहीं है। तो ये बात हमें समझने की है कि टाइप वन डायबिटीज़ बहुत तेज़ी से बढ़ रहा है और ये बहुत ख़राब बीमारी है, लाइलाज है, बचपन में ही हो जाती है और ज़िंदगी भर परेशान करती है। तो हमको टाइप वन डायबिटीज़ के प्रिवेंशन पे खासा जोर देने की ज़रूरत है।
और अगर आपको याद हो तो मैंने एक बात कही थी टाइप वन डायबिटीज़ के वीडियो में कि एक जो बहुत इम्पॉर्टेंट पॉइंट है वो ये है कि घर में किसी को भी टाइप टू डायबिटीज़ नहीं होना चाहिए। तो अगर आपके यहाँ किसी को टाइप टू डायबिटीज़ है तो उसके बच्चों को, उसके नाती पोतों को, उसके आगे की जनरेशन में कहीं भी टाइप वन डायबिटीज़ होने के चांसेस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो सजेशन ये है कि हम फिर से गौर करें, डायबिटीज़ होने का इंतज़ार ना करें, टाइप वन होने का किसी को इंतज़ार ना करें, अपने घर से टाइप टू डायबिटीज़ बिल्कुल ख़त्म करें और ये बिल्कुल ख़त्म हो सकती है, बस थोड़े से लाइफ स्टाइल चेंजेस करने की ज़रूरत है।
दोस्तों, हमारे माता पिता में तो हम डायबिटीज़ देख ही रहे हैं, हमारी जनरेशन में ये और भी तेज़ी से आने वाली है। सॉल्यूशंस की दिशा सिंप्लिसिटी है। हम जितना नेचर और अपनी बॉडी से कनेक्शन स्ट्रॉन्ग करेंगे, उतना डायबिटीज़ जैसी बीमारियों से बच पाएंगे। हमारी हैबिट्स ही हमारा असली मेडिकल इंश्योरेंस है।